आज सॉल्यूशंस का lecture zero two solubility start करते हैं। Solubility क्या होता है? Solubility ये है तो किसी पार्टिकुलर सॉल्वेंट में कोई अगर मुझे सॉल्वेंट दिया हुआ है, सपोज that कोई सॉल्वेंट दिया हुआ, कोई भी सॉल्वेंट दे सकता है। जनरली बेस्ट सॉल्वेंट के फॉर्म में हम एच टू ओ को यूज, यूज करते हैं। कोई भी सॉल्वेंट दिया हो, जैसे एच टू ओ दिया हुआ है, तो एच टू ओ में मैक्सिमम किसी भी सॉलिड का मैक्सिमम अमाउंट कितना डिजॉल्व है, सॉलिड का मैक्सिमम अमाउंट कितना डिजॉल्व है, यानी कि maximum amount of solid dissolve in a particular solvent, उसी को क्या बोलते हैं? Solubility. मैक्सिमम अमाउंट जो है, maximum amount of solute in a particular solvent, particular solvent, इसी को हम क्या बोलते हैं? Solubility. तो Solubility किस किस फैक्टर पे डिपेंड करेगा? पहला तो जो सॉल्वेंट का ले रहे हो उसके नेचर पे डिपेंड करेगा। Solubility जो है वो Solubility जो है सबसे पहले जो नेचर ऑफ क्या होगा, सॉल्वेंट होगा। मान के चलो शुगर को हम ऐड कर रहे हैं वाटर में और शुगर को ऐड कर रहे हैं मान के चलो मिल्क में, तो दोनों की Solubility डिफरेंट होगी। मान के चलो सौ, सौ ग्राम शुगर एक लीटर वाटर में डिजॉल्व हो रहा है, तो सौ ग्राम शुगर ज़रूरी नहीं है एक लीटर मिल्क में डिजॉल्व होगा। डिपेंड करेगा डेंसिटी किसका ज़्यादा है। मान के चलो जो सॉल्वेंट है वो लिक्विड पार्टिकल्स होता है, तो लिक्विड लिक्विड के बीच जिसके जब जिसके बीच ज़्यादा इंटरेक्शंस फोर्सेज होगा, जिसके बीच ज़्यादा इंटर एटॉमिक स्पेसेज होगा, उसके अंदर उतना ही क्या होगा वाटर, उसके अंदर उतना ही शुगर के पार्टिकल्स क्या होगा आके फीट हो जाएगा। तो डिपेंड करेगा डेंसिटी पे, जिसके बीच के जो जितना ही ज़्यादा डेंस होगा उसमें उतना ही ज़्यादा क्या होगा डिजॉल्व होने की कैपेसिटी क्या होगी, कम होगी। तो स-, डिपेंड कर, करेगा nature of solvent. Nature of solvent का, का मतलब हुआ that is the density, density उस पर डिपेंड करेगा ये Solubility के nature of solvent. Second parameter क्या हम बात करते हैं, जब भी हम Solubility डिफाइन करेंगे तो इस पे हम देखेंगे टेम्परेचर को फिक्स रखना पड़ेगा, टेम्परेचर को फिक्स रखना पड़ेगा। जैसे कभी भी Solubility किस में दिया रहता है, Solubility दे रहा, दे, दिया, Solubility का जो यूनिट होता है वो मोल पर लीटर होता है। Solubility जो दिया रहता है वो मोल पर लीटर में दिया रहता है, इतना मोल इतने लीटर में सॉल्युबल है। तो Solubility जब भी हम डिफाइन करेंगे उसमें टेम्परेचर को क्या रखेंगे, फिक्स्ड रखेंगे। एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे ही हम Solubility को क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं। टेम्परेचर फिक्स एंड इसके साथ क्या करेंगे, प्रेशर को भी क्या करेंगे, फिक्स रखेंगे।
जनरली प्रेशर में क्या लेते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर लेते हैं। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे ही बात करते हैं। एटमॉस्फेरिक प्रेशर मतलब वन एटीएम, उस पर बात करते हैं। तो यानी कि Solubility हुआ क्या, maximum amount of solute dissolve in a particular solvent. उसके बाद किस किस फैक्टर पे डिपेंड कर रहा है, first factor nature of solvent. Nature of solvent यानी कि जो सॉल्वेंट ले रहे हैं उसके इंटर एटॉमिक स्पेसेज कितना है, और डिपेंड करेगा कि इसको हम डिजॉल्व कर रहे हैं सॉलिड में कौन सा है, सॉलिड है या लिक्विड है या गैस हो किस पे। तो ये नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे डिपेंड करेगा, सेकेंड टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा, और थर्ड प्रेशर पे डिपेंड करेगा। तो Solubility का ये छोटा सा इंट्रोडक्शन हुआ। अब जो हम हमें पढ़ना है Solubility, वो दो में पढ़ना है, दो टाइप के सॉल्यूशन में। जनरली अपने सिलेबस में जो है टू टाइप्स के सॉल्यूशंस में पढ़ना है। फर्स्ट जो है Solubility पढ़ना है सॉलिड इन किसके लिए, सॉलिड इन लिक्विड, और दूसरा जो पढ़ना है वो किसके लिए पढ़ना है, गैस इन लिक्विड। यानी कि दोनों में क्या है, सॉल्वेंट वाला पार्टिकल्स क्या है, कॉमन है। सॉल्वेंट पार्ट वाला पार्टिकल्स हम लिक्विड लिक्विड ही यूज कर रहे हैं, लेकिन एक में सॉलिड है सॉलिड, एक में गैस है सॉलिड। तो सबसे पहले सॉलिड इन लिक्विड को देखते हैं, फिर बात करेंगे गैस इन लिक्विड्स का। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सॉलिड इन लिक्विड। जैसे कोई सॉलिड इन लिक्विड सॉल्यूशंस का कोई एग्जांपल्स बता सकते हो?
शुगर पानी में।
शुगर वाटर में डिजॉल्व है, तो जैसे सॉलिड इन लिक्विड है, तो जैसे मान के चलो एच टू ओ वाटर दिया हुआ है, वाटर ये एक तरह का सॉल्वेंट की तरह ट्रीट कर रहे हैं, और इसको हमने मिक्स कर, इसमें मिक्स किया है हमने शुगर, तो शुगर हमारा सॉलिड है, ठीक है। तो जैसे ही शुगर को हमने वाटर में मिक्स किया, तो यहाँ पे टू प्रोसेस होता है, टू स्टेप्स होते हैं जिसके थ्रू ये डिजॉल्व होता है। टू स्टेप्स की वजह से इसमें डिजॉल्व होता है। पहला क्या होगा, जैसे जैसे तुम शुगर को ऐड करते जाओगे किसमें, वाटर में, तो धीरे धीरे क्या होगा, डिजॉल्व होता जाएगा, घुलता जाएगा। इसी प्रोसेस को कहते हैं स्टेप जीरो को, वन को क्या बोलते हैं, डिसॉल्यूशन। डिसॉल्यूशन डिसॉल्यूशन में सिंपल क्या है, सॉल्यूट आ रहा है और वाटर में डिजॉल्व हो रहा है, सॉल्यूट आ रहा है वाटर में डिजॉल्व होते जा रहा है। डिसॉल्यूशन के बाद एक और स्टेप आता है क्रिस्टलाइजेशन। क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है,
जब ब्रेक होकर बाहर निकलने लगता है।
क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है, क्रिस्टलाइजेशन में क्या होता है, शुगर पार्टिकल्स जैसे जैसे वाटर में आ रहा है तो किसका इंटर एटॉमिक स्पेसेज ज़्यादा है, वाटर का। वाटर में इंटर एटॉमिक स्पेसेज क्या है, काफ़ी ज़्यादा है कंपेयर टू सॉलिड। तो सॉलिड इजली क्या आ रहा है, वाटर में जाके फिट हो पा रहा है, उसके जो स्पेस के बीच में जाके फिट हो रहा है, तो इसलिए इसकी सॉल्युबल है।
अब क्या हो रहा है, जैसे जैसे शुगर पार्टिकल्स वाटर में आ रहा है तो स्पेसेस तो फिल होते जा रहा है। एक टाइम ऐसा आएगा जहाँ पे स्पेस बिल्कुल वैकेंट नहीं रहेगा, हर हर एक जगह क्या होगा, शुगर का जो मॉलिक्यूल्स होगा वो आके फिट हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना? जैसे वाटर लिक्विड का स्पेस देखोगे तो क्या होगा, इसके बीच काफ़ी ज़्यादा स्पेस होगा, सपोज that काफ़ी ज़्यादा स्पेस होगा, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, जितने पार्टिकल्स थे शुगर के वो आके क्या हो गया, धीरे धीरे क्या हो गया, सारे स्पेस को वैकेंट कर लिया। जितने जो सारे स्पेस को क्या किया, all spaces are occupied, all spaces are occupied by sugar molecules, occupied हो गया। तो यहाँ तक तो प्रोसेस क्या रहेगा, डिसॉल्यूशन आ रहा था, ऑक्यूपाइड हो रहा था, प्रोसेस हो रहा था। अब क्रिस्टलाइजेशन आएगा। क्रिस्टलाइजेशन क्या करेगा, जब सारा स्पेस ऑक्यूपाइड हो जाएगा सॉल्वेंट का, तो अब अगर हम शुगर को ऐड करेंगे तो क्या करेगा, रिफ्लेक्ट बैक करेगा, क्योंकि ऑलरेडी सॉलिड सबस्टेंस क्या है हमारे पास, सॉल्यूशन में है, तो वो रिफ्लेक्ट बैक करेगा। तो एक टाइम ऐसा आएगा, तो dissolution number of, number of particles dissolution में जो जा रहा है वो इक्वल टू हो जाएगा number of particles crystallizations, number of particles crystallizations. समझ में आ रहा है ना? तो यहाँ पे एक इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश्ड हो जाता है डिसॉल्यूशन और क्रिस्टलाइजेशंस के बीच में। तो जितने पार्टिकल्स डिसॉल्यूशंस हो रहे हैं उतने ही पार्टिकल क्या हो रहा है, क्रिस्टलाइजेशंस हो रहे हैं। समझ में आ रहा है ना? तो एक इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश्ड होता है। और डिसॉल्यूशन से क्रिस्टलाइजेशन से पहले वाला जो स्टेप कहेंगे, जब तक डिसॉल्यूशन मैक्सिमम हो हुआ उस टाइप उस टाइम सॉल्यूशन हमारा क्या है, सुपर सेचुरेटेड है। अब उससे थोड़ा सा भी एक्सीड करोगे तो क्या होगा, इनसेचुरेट होगा, वो रिफ्लेक्ट बैक करने लगेगा। तो इस तरह की मैकेनिज्म होता है सॉलिड एंड लिक्विड में। तो सॉलिड और लिक्विड में ध्यान से क्या देखना है, सॉलिड के कंपेयर में सॉल्वेंट के पास इंटर एटॉमिक स्पेसेज ज़्यादा था। जैसे जैसे हम उसमें सॉलिड पार्टिकल्स डिजॉल्व कर रहे हैं तो स्पेसेज फिल्ड होते रहेगा। उस ट-, जब तक फिल्ड नहीं हुआ, जब सारा स्पेस ऑक्यूपाइड हो गया, तब क्या होगा, क्रिस्टलाइजेशन का प्रोसेस अकर होगा। धीरे धीरे क्रिस्टलाइजेशन इंक्रीज करता जाएगा और डिस-, डिसॉल्यूशन कम होता जाएगा। एक ऐसा स्टेप आएगा जहाँ पे क्रिस्टलाइजेशन और डिसॉल्यूशन इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो उसी को क्या कहेंगे, वहाँ पे एक इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश हो जाएगा जहाँ पे number of particles dissolution equal to number of particles crystallization होगा। तो ये एक थ्योरेटिकली एस्पेक्ट था देखने का किसका, सॉलिड एंड लिक्विड का। अब ये सॉलिड एंड लिक्विड में यही मेन इंपॉर्टेंट है, so number of particles dissolution equal to number of particles crystallization. अब इस थ्योरेटिकली एस्पेक्ट के बाद इस, इस टाइप के सॉल्यूशन पे क्या इफेक्ट पड़ता है, किसका, टेम्परेचर का और प्रेशर का। तो सबसे पहले प-, पढ़ने वाले हैं इफेक्ट, इफेक्ट फर्स्ट इफेक्ट किसका? टेम्परेचर का। टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ता है? इफेक्ट किसका, किसमें पड़ रहे हैं? सॉलिड इन लिक्विड में। तो सॉलिड इन लिक्विड में टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ेगा? तो देखो, जब भी कोई प्रोसेस हो रहा है, सॉलिड, सॉलिड और लिक्विड के बीच जो प्रोसेस हो रहा है डिसॉल्यूशंस और क्रिस्टलाइजेशंस का, क्रिस्टलाइजेशंस का प्रोसेस हुआ, तो ये प्रोसेस जब भी कोई प्रोसेस होता है तो एक डेल्टा एच डिफाइन होता है। डेल्टा एच को क्या बोलते हैं? Change in, change in enthalpy, change in मतलब डिसॉल्यूशन से क्रिस्टलाइजेशन में क्या होगा तो कुछ इंथैल्पी चेंज हुआ होगा, क्रिस्टलाइजेशन से डिसॉल्यूशन में आएगा तो कुछ ना कुछ इंथैल्पी चेंज हुआ होगा। तो ये चेंज इन इंथैल्पी जो होता है वो क्या होता है? निगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है। चेंज इन इंथैल्पी क्या हो सकता है? निगेटिव भी हो सकता है। और याद रखना जब निगेटिव होता है तो उसको क्या बोलते हैं? इंडोथर्मिक, एक्सोथर्मिक। निगेटिव होता है तो क्या बोलते हैं? एक्सोथर्मिक। और पॉजिटिव होता है तो क्या बोलते हैं? एंडोथर्मिक। कैसे पता चला ये? तो मान के चलो देखो कोई सिस्टम है, इस सिस्टम के अंदर ये प्रोसेस हो रहा है, तो अगर सिस्टम में बाहर से हीट आ रही है, अगर सिस्टम में बाहर से क्या कर रहे हैं, हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, तो ये प्रोसेस क्या होगा? डेल्टा एच इक्वल टू क्या हो जाएगा? पॉजिटिव, क्योंकि इनिशियल हीट कम था, फाइनल जब हीट आया तो ज़्यादा हो गया, तो फाइनल माइनस इनिशियल की वैल्यू क्या हो जाएगी? पॉजिटिव हो जाएगा। बट अगर इसी सिस्टम में हीट बाहर रिलीज हो रहा है, डेल्टा एच इक्वल टू क्या हो जाएगा? निगेटिव। तो ये प्रोसेस क्या हो जाएगा? एक्सो, और ये क्या हो जाएगा? इंडो। तो जब भी टेम्परेचर का इफेक्ट हम देख रहे हैं सॉलिड एंड लिक्विड में, तो हमें ध्यान से देखना पड़ेगा ये सॉलिड एंड लिक्विड का जो सॉल्यूशन बनाया वो इंडोथर्मिक है या एक्सोथर्मिक है। अब इंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक के लिए अलग-अलग Solubility का इफेक्ट पड़ेगा, किस टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ेगा Solubility पे, कैसे पड़ेगा वो ध्यान से देखते हैं। मान के चलो हमारा केस जीरो वन में है, केस जीरो वन में हम डील कर रहे हैं, मान के चलो एक्सोथर्मिक को। एक्सोथर्मिक क्या प्रोसेस होता है? ऑलरेडी सिस्टम में हीट क्या हो रहा है, सिस्टम से हीट रिलीज हो रहा है, तो तुम टेम्परेचर इंक्रीज भी कर रहे हो सॉलिड एंड लिक्विड में, तो एक्स्ट्रा हीट क्या हो रहा है, वो रिलीज ही हो रहा है ना। ऑलरेडी सिस्टम क्या कर रही है, हीट रिलीज कर रही है कि नहीं कर रही है। और तुम मान के चलो इसमें हीट दे, दे भी रहो, दे भी रहोगे, टेम्परेचर इंक्रीज करने से क्या होगा, हीट इंक्रीज होगा, सिस्टम हीटअप होगा। और ऑलरेडी सिस्टम क्या कर रहा है, हीट को रिलीज कर रहा है, तो ऑल ओवर इसका इफेक्ट क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज करने की वजह से Solubility क्या होगा, डिक्रीज करेगा। समझ में आया क्यों डिक्रीज कर रहा है? तो ऑलरेडी सिस्टम क्या कर रहा है, हीट रिलीज कर रहा है। क्यों रिलीज कर रहा है? क्योंकि प्रोसेस एक्सोथर्मिक है। एक्सोथर्मिक में तो हीट रिलीज करेगा ना, और टेम्परेचर तुम इंक्रीज करे वो, वो क्या कर रहा है, सिस्टम के हीट को बढ़ा रहा है। अब एक काउंटर करने वाला भी तो है ना, तो उसके वजह से Solubility उस टर्म्स में इंक्रीज नहीं कर पाएगा, तो Solubility क्या होगी, डिक्रीज होगी। लेकिन इसी केस में जब हम बात करेंगे किसके लिए, इंडोथर्मिक के लिए, किसके लिए, इंडोथर्मिक के लिए। तो जब इंडोथर्मिक के लिए हम बात करते हैं तो क्या देखते हैं, टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं। तो टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो सिस्टम का क्या हो रहा है, हीट इंक्रीज हो रहा है। टेम्परेचर इंक्रीज होने से क्या होगा, सिस्टम का हीट इंक्रीज होगा, ठीक है। और साथ में क्या हो रहा है, साथ में क्या हो रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज किया तो सिस्टम का हीट क्या हो गया, इंक्रीज करेगा कि नहीं करेगा? रे ध्यान कहाँ है तुम्हारा, टेम्परेचर इंक्रीज किया तो सिस्टम का हीट क्या हो रहा है, इंक्रीज कर रहा है। और प्रोसेस कौन सा है,
एंडो
इंडो है। इंडो में क्या होता है, हीट एब्जॉर्ब भी तो करता है ना, तो ऑल ओवर दोनों क्या करता है, एक ही डायरेक्शन को सपोर्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। सिस्टम में हीट इनसाइड ही जा रहा है ना, तो उसके वजह से क्या ऑल ओवर सिस्टम का हीट क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज ही होगा ना। और टेम्परेचर जब इंक्रीज होगा तो Solubility इस केस में क्या होगा, increase होगा।
increase
समझ में आ रहा है कि नहीं यार? तो इसमें जो एक, एक जो वाला केस था उसमें क्या होगा, तो काउंटर कर रहा था, हम टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे थे बट एक जो की वजह से वो रिलीज भी कर रहा था, इसके वजह से Solubility डिक्रीज कर रहा है। बट इंडो के केस में दोनों केस क्या करता है, support करता है।
heat
तो इस टर्म्स को याद रखने की ज़रूरत नहीं है, रिलेट करना इंपॉर्टेंट। सो प्रोसेस इंडो है या याद रहेगा, इंडो में काउंटर नहीं कर पाता है, यानी कि ऑल ओवर अगर इसको एक लाइन में समअप करना चाहे तो हम क्या करेंगे, सो कैसे इसको ध्यान में रखना है, तो मान के चलो दो तरह का सिस्टम बना लिया।
exo
मान के चलो ये है हमारा सॉलिड इन लिक्विड और ये भी क्या है, सॉलिड इन लिक्विड है। अब मान के चलो इस सिस्टम में डेल्टा एच की वैल्यू क्या हो रही है,
positive
positive आ रहा है, तो ये क्या हो गया, इंडो होगा। और अगर टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो इसके वजह से भी क्या हो रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो दोनों क्या हो गया, both direction are, both directions are, both direction are towards,
same this is
towards the system. इसके वजह से क्या होगा,
solubility increase increase
Solubility क्या होगा, Solubility इंक्रीज करेगा टेम्परेचर। बट इसमें क्या होगा, एक में ये डायरेक्शन क्या होगा, delta H equal to negative exo. तो अब जो टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे इस केस में, तो temperature increase, heat increases, but they are encounter by, encounter by process of exothermic, process of exothermic.
सब
इसके वजह से क्या होगा, Solubility हमारा क्या होगा, Solubility डिक्रीज करेगा। क्लियर होगी नहीं क्लियर होगा, याद रहेगा कि नहीं, ये याद रहेगा। तो सॉलिड, सॉलिड एंड लिक्विड का पहला जो फैक्टर था क्या था, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। क्लियर हो गया, ठीक है। अब इसमें सेकेंड फैक्टर कौन सा है, इफेक्ट ऑफ प्रेशर। तो इफेक्ट ऑफ प्रेशर ध्यान से देखो क्या होता है सेकेंड में, इफेक्ट ऑफ प्रेशर। तो प्रेशर का इफेक्ट सॉलिड इन लिक्विड में क्या होता है, नो इफेक्ट।
नो
क्यों? क्योंकि ड्यू टू क्या होगा, सॉलिड इज बताओ incompressible, solid is incompressible.
incompressible
Highly compressibility किसकी होती है, गैस की।
gas
क्यों होती है? क्योंकि उसके इंटर एटॉमिक स्पेसेज काफ़ी ज़्यादा होता है, इंटर एटॉमिक फोर्सेज मिनिमम होता है, नहीं के बराबर होता है, ऑलमोस्ट जीरो होता है। तो उसको कंप्रेस करना क्या होता है, इजी होता है। जैसे एलपीजी को कंप्रेस करना क्या है, काफ़ी इजी है, लेकिन सॉलिड तो हाईली इनकम्प्रेसिबल है। तो जब इनकम्प्रेसिबल है तो इस पर इफेक्ट ऑफ प्रेशर दिखेगा नहीं दिखेगा। तो यही सॉलिड एंड लिक्विड में पढ़ना होता है, सॉलिड एंड लिक्विड के मैकेनिज्म, डिसोल्यूशन और क्रिस्टलाइजेशन और उसके इफेक्ट्स। इफेक्ट्स में effect of temperature and effect of pressure.
pressure
तो ये हमारा सॉलिड एंड लिक्विड वाला टॉपिक्स कंप्लीट हो गया, सब टॉपिक। अब एक Solubility किसमें पढ़ना है,
gas
गैस इन लिक्विड्स। एक नेक्स्ट Solubility की जो बात कर रहे हैं वो गैस इन लिक्विड पढ़ना है। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसी गैस इन लिक्विड को आगे हम एक्सटेंड किस, किस लॉ के बारे में करेंगे, हेनरी लॉ। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है, इसके न्यूमेरिकल्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत बार पेपर में आते हैं, बच्चे से लगते ही नहीं है। तो ध्यान से देखो, इसके बीच इंटरनल मैकेनिज्म को समझो क्या होता है। अभी भी हमारा क्या है यहाँ पे, सॉल्वेंट लिक्विड ही है, तो लिक्विड का जो स्पेस होता है वो तो होता है, सबसे ज़्यादा स्पेस किसके बीच होता है,
liquid मतलब
सबसे ज़्यादा स्पेस है सॉलिड और लिक्विड में कहाँ पे होता है, इंटर एटॉमिक स्पेस सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है,
लिक्विड में
लिक्विड में होता है। इंटर एटॉमिक स्पेस सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है, ये पता ही नहीं है। इंटर एटॉमिक स्पेस सबसे ज़्यादा गैस में नहीं होता,
तो सॉलिड ही में पूछा है।
लिक्विड और सॉलिड सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है?
गैस
तो गैस इन लिक्विड्स की बात कर रहे हैं, ऊपर से हम डिजॉल्व किसको कर रहे हैं?
गैस
तो गैस के पार्टिकल्स के बीच क्या हो जाएगा? स्पेसेज क्या हो जाएगा? ये गैस है और ये क्या है? लिक्विड्स है। तो इस किसमें ज़्यादा स्पेस है?
गैस
गैस में। हमें डिजॉल्व किसमें करना है?
लिक्विड
तो लिक्विड में फिट होने के लिए इसको कंप्रेस करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? नहीं तो क्या सॉलिड डिजॉल्व हो पाएगा लिक्विड में? ध्यान से देखो, यही इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो गैस और लिक्विड्स में गैस को अगर हम फिट करना चाहते हैं लिक्विड्स के अंदर, तो गैस के बीच का स्पेस क्या है? काफ़ी ज़्यादा हाई है। लिक्विड का स्पेस गैस के कंपेयर में काफ़ी कम है। तो अगर इसको इसमें सॉल्युबल करना चाहेंगे तो गैस के पार्टिकल्स के बीच का जो स्पेस है वो कम करना पड़ेगा। तो मुझे ऊपर से क्या डालना पड़ेगा?
पिस्टन
क्या डालना पड़ेगा? प्रेशर डाल अप्लाई करना पड़ेगा कि नहीं कर पाए? तो प्रेशर जो है अप्लाइड करते हैं। तो प्रेशर का इफेक्ट सबसे ज़्यादा किसमें दिखेगा? गैस में दिखेगा कि लिक्विड में?
गैस में।
गैस में क्यों दिखेगा?
कि इसके इंटर एटॉमिक स्पेस होता है और ये कंप्रेसिबल
कंप्रेसिबल होता है। लेकिन कोई पूछेगा टेम्परेचर का इफेक्ट कहाँ पे दिखेगा ज़्यादा? इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर कहाँ पे ज़्यादा दिखेगा? इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर सबसे ज़्यादा किसमें दिखेगा? सॉलिड में, फिर लिक्विड, फिर गैस। और इफेक्ट ऑफ प्रेशर सबसे ज़्यादा किसमें दिखेगा?
गैस में।
गैसेस में ज़्यादा ज़्यादा दिखेगा। गैस, लिक्विड और लास्ट में सॉलिड। तो सब लिक्विड और गैस में दोनों में इफेक्ट दिखेगा। अब इसके प्रेशर पूरा सिस्टम पे हम डाल रहे हैं, तो सिस्टम पे डाल रहे हैं तो लिक्विड के मॉलिक्यूल्स भी पास आएंगे और गैस के मॉलिक्यूल्स भी, बट गैस पे इफेक्ट क्या होगा? ज़्यादा होगा। तो ये कहीं ना कहीं अपने स्पेस को क्या करेगा? कम करते जाएगा, और इतना कम कर लेगा जिससे वो लिक्विड में इजीली फिट हो जाए। जैसे कोक बोटल्स होते हैं, कोक जब हम पीते हैं तो उसमें सी ओ टू गैस डिजॉल्व किया जाता है कूलिंग के लिए। तो सी ओ टू गैस कैसे डिजॉल्व किया जाता है? कोक तो लिक्विड होता है, हाई प्रेशर पे उसको सील्ड किया जाता है। तो हाई प्रेशर पे क्या होता है, गैस के इंटरएटॉमिक फोर्स क्या हो जाता है, ऑलमोस्ट सॉलिड के इक्वल हो जाता है, जिसकी वजह से वो लिक्विड में इजीली फिल होता है। जैसे ही बोटल्स को खोलते हैं फिर नॉर्मल प्रेशर पे आता है, फिर से वो क्या होता है, अनडिजॉल्व होने लगता है। तो ये ध्यान से याद रखना, ये जो अप्लाई कर रहे हैं हम प्रेशर, ऊपर से जो प्रेशर अप्लाइड है, ये प्रेशर अप्लाइड है, प्रेशर अप्लाइड है, वो प्रेशर कौन सा प्रेशर होता है? ऊपर से हमारा कौन सा प्रेशर है? वैसे अगर कुछ नहीं है तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही है ना, इसको एटमॉस्फेरिक
हम्म।
Atmospheric pressure. Atmospheric pressure को कितना बोलते हैं? One A T M. One A T M equal to one point zero one three bar, यही तो बोलते हैं। लेकिन ध्यान से एक चीज़ और समझना, ये सारा डिस्कशन हम टेम्परेचर कांस्टेंट पे कर रहे हैं, इसमें टेम्परेचर को हम चेंज नहीं कर रहे हैं, और ये one A T M one point zero one three bar पे है। तो जनरली जो गैस इन लिक्विड से one point zero one three bar, but इस पे गैस को हम उस लिक्विड, लिक्विड के कंपेरेबल साइज में ला ही नहीं पा रहे हैं, तो हमें क्या लगाना पड़ता है? हाई प्रेशर। यही दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, मतलब टू एटमॉस्फेयर हो गया, थ्री एटमॉस्फेयर हो गया, फाइव एटमॉस्फेयर हो गया, सिक्स एटमॉस्फेयर हो गया, क्वेश्चन में गिवन होता है। तो जो प्रेशर जितने पे पैक कर रहे हैं वो प्रेशर कितना है? फाइव एटमॉस्फेयर। इसका मतलब जो गैस पे अप्लाइड प्रेशर है वो कितना है? फाइव एटमॉस्फेयर। तो जितना ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करोगे उतनी सॉल्युबिलिटी क्या होगी, बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? उतना ही गैस मॉलिक्यूल्स पास में आएगा, और जितना ही गैस मॉलिक्यूल्स ज़्यादा पास आएगा लिक्विड में उतना ही ईजिली फिट हो पाएगा, और जितना ही कम प्रेशर लगाओगे तो क्या होगा, उतना ही लिक्विड में कम डिजॉल्व होगा। तो यहाँ से एक कंक्लूजन क्या निकला, तो प्रेशर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किस का है,
Solubility.
Solubility का। यानी कि सॉल्युबिलिटी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू प्रेशर का है, या pressure directly proportional to solubility का है। यही पी प्रोपोर्शनल टू सॉल्युबिलिटी। तो यहाँ से एक कंसेप्ट क्या आता है, तो पी प्रोपोर्शनल टू सॉल्युबिलिटी, तो जैसे जैसे पी है, सॉल्युबिलिटी को हमने एक्स से लिया है, तो पी और एक्स के बीच क्या होगा, एक लीनियर ग्राफ आ जाएगा। तो जैसे जैसे प्रेशर हम सॉल्युबिलिटी बढ़ रहा है तो हमारा प्रेशर भी क्या होगा, बढ़ेगा। अब ध्यान से देखो, सबसे पहले हमने प्रेशर बढ़ा के सॉल्युबिलिटी को बढ़ा दिया। अब क्वेश्चन में अपोजिट रिजल्ट भी आ सकता है, इसको इरेज करते हैं, ये समझ में आया? अब ध्यान से देखो क्या करते हैं, दोनों ट्रूथ है, दोनों एक दूसरे का वाइस वर्सा ट्रू रहेगा। देखो ध्यान से क्या होता है। सबसे पहले हमने प्रेशर को इंक्रीज कर, करा तो सॉल्युबिलिटी हमारा क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। ये प्रेशर कौन है, applied pressure, applied pressure on किस पे, गैस पे, अप्लाइड प्रेशर ऑन गैस है। तो जैसे जैसे हमने प्रेशर इंक्रीज किया सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होता रहता। तो इसमें अगर इसको मैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल तो ले ही सकता हूँ ना, और इसको क्या लिख सकता हूँ, डिपेंडेंट वेरिएबल। तो कोई बोलेगा सो सॉल्युबिलिटी को हमने कहाँ पे रखा है, वाई एक्सिस पे, और प्रेशर को किस पे रखा है, एक्स पे। ग्राफ ड्रॉ करेगा तो कुछ इस तरीके से आएगा। अब इसका इन्वर्स देखो, अगर किसी भी सिस्टम का मुझे सॉल्युबिलिटी ही पता हो, क्या पता है, सॉल्युबिलिटी मुझे पता है, सो इतना ग्राम डिजॉल्व है, सॉल्युबिलिटी पता है, तो सॉल्युबिलिटी के क्रॉसपॉन्डिंग हम किस पे कमेंट कर सकते हैं, प्रेशर पे। वो प्रेशर किसका होगा, वो वेपर प्रेशर जो आएगा किसका होगा? सॉल्यूशंस का आएगा। वो वेपर प्रेशर किसका होगा? ये कैसे पता चला? तो जब हमने उसमें डिजॉल्व कर दिया होगा तो एक सॉल्यूशन प्रिपेयर हो गया। अब उसकी सॉल्युबिलिटी के वजह से वो, वो क्या करेगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को काउंटर करने के लिए क्या करेगा, जैसे मान के चलो कोई सॉल्यूशंस है हमारे पास, सॉल्यूशंस दिया हुआ है, इस सॉल्यूशन में मुझे क्या है, सॉल्यूट भी है, सॉल्यूट भी है और सॉल्वेंट भी है। सॉल्यूट क्या है, गैस का है, और सॉल्वेंट जो है लिक्विड का है, ये है। इस पे तो अभी क्या काउंटर हो रहा है, इस पे क्या लग रहा है, पी ए टी एम लग रहा है कि नहीं आ रहा है? तो पी ए टी एम को काउंटर करने के लिए ये भी तो बाहर से कोई प्रेशर अप्लाई कर पा रहा होगा। पी ए टी एम ऊपर के जो पी एटमॉस्फेरिक को काउंटर करने के लिए सॉल्यूशन बाहर से क्या कर रहा होगा, प्रेशर अप्लाई कर रहा होगा कि नहीं प्रेशर। तो इसी को क्या करते हैं, vapour pressure of, vapour pressure of solutions. But ये सारे क्राइटेरिया किस पे होगा, एक फिक्स्ड टेम्परेचर पे। तो इसी वेपर प्रेशर को, वेपर प्रेशर जो है यहाँ पे वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन वही है, यानी कि अगर सॉल्युबिलिटी ही हमें दिया हुआ है तो सॉल्युबिलिटी हमारे लिए क्या हो गया, इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो गया कि नहीं, और वेपर प्रेशर क्या हो गया, डिपेंड, डिपेंडेंट वेरिएबल। तो अब हमें क्या कहा जाएगा, अब हम इस पे रख सकते हैं कि इस पे सॉल्युबिलिटी को कहाँ पे, नीचे रख सकते हैं, और वेपर प्रेशर को, और कुछ इस तरीके से हम ड्रॉ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। दोनों पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया? दोनों का अलग-अलग सिग्निफिकेंस है। किसी ने तुम्हें सॉल्युबिलिटी ही पूछ रखा है तो समझ जाओ अप्लाइड प्रेशर की बात कर रहा है। अप्लाइड प्रेशर किसके द्वारा, या तो एटमॉस्फेयर या तो आर्बिट्री कोई सिस्टम डिजाइन किया होगा, 5 एटमॉस्फेयर, 6 एटमॉस्फेयर, 7 एटमॉस्फेयर, या फिर इसका रिवर्स पूछ सकता है, ऑलरेडी सॉल्युबिलिटी ही दिया हुआ है तो हमें क्या पूछेगा बताओ, इसके थ्रू वेपर प्रेशर क्या होगा, वेपर प्रेशर किसका, सॉल्यूशन का। तो वो वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन का एग्जिस्टेंस कब क्यों है, क्योंकि उस सिस्टम पे कुछ ना कुछ एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा होगा, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर को काउंटर करने के लिए ये वेपर प्रेशर लगाएगा। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को काउंटर करने के लिए जो वेपर प्रेशर लगाएगा वही वेपर प्रेशर ऑफ क्या होगा, सॉल्यूशन होगा। और यहाँ पे हमने क्या देखा, तो इस दोनों पॉइंट से, इस पॉइंट से और इस पॉइंट से एक डिस्कशन क्या निकला, सो वेपर प्रेशर ऑफ जो सॉल्यूशंस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसका है, सॉल्युबिलिटी का। क्लियर है? तो यहाँ से जो कंक्लूजन जो निकला वो क्या निकला, सो वेपर प्रेशर, अब इसी में कोई पूछेगा solubility is directly proportional to vapour pressure, वो भी ट्रू है, बट दोनों का मीनिंग समझ में आना चाहिए। समझ में आ रहा है ना? तो यानी कि वेपर प्रेशर सॉल्युबिलिटी का हो जाएगा और सॉल्युबिलिटी।